आज हम पढ़ेंगे स्टेंडर फॉर्थ एन भी चैप्टर शीक्स रियास जर्नी तो आप लोगों भी जर्नी किये होंगे कहीं पे भी गए होंगे घूमने के लिए बश में या ट्रेंड में तो ऐसे ही रियास भी रिया की जर्नी है वो इस चैप्टर में है तो चलो देखते या है उरीया इन्थ में गूमने का हैं तो कितने गूं ने जाने से हिपंदा दिन पहले करते हैं क्योग जाते है जब holiday में तो वो हमनों कितने पहले से पंदा दिन एक मैने पहले से तयारी कर लेते हैं ना और कितने excitement होते हैं काई पे भी घुमने जाते हैं तो तो ठीक इसी तरह रिया और उसकी फ्रेंड जिया भी बहुती ज़्यादा excited थी They were going for a trip on a train to Wapi तो लो काँ पे भुमने जाने वाली थी? उनका ट्रेप था बापी, ट्रेंड से बापी जाने का So रिया वस गुएंग टो हर अंकल्स हाऊश एंड जिया वस गुएंग तो दमन वीथ हर फेमिली फोर आ हलिदे तो रिया अपने अंकल के घर आई ठीके? उसके अंकल के घर आई और जिया अपने फेमिली के साल हलिदे मानाने के लिए दमन गई तो एस बोद दा फेमिली इस डिसाइडेड टू गो टूगेदर रियास फॉदर एट बोक्ट ट्रेंड टिकेट्स वर बोद दा फेमिली इस बीफोर 15 देस तो दोनो फेमिली ने डिसाइड किया जिया और रिया के फेमिली ने डिसाइडेड किया कि अपने सब साथ में मिलके हम लोग 15 दिन में गूमने जाएंगे वापी गूंने जाएंगे और इसलिए कैपShare जाते दूर तो पहले से टिकेट निकलना पड़ते हैं किसे से कॉन जो भी वहिकल से जाते ट्रेंड से या प्लेंड से जाते तो ठीकित निकलना पड़ता है तो इसलिए जिया अरिया के पापा जो है वो दोनों फैमिली के टिकेट बूक कर लिया तो जस्ट टो डेज विफोर दियर जानी उनके जानी के दो दिन पहले जिया विमार पड़ गई डॉक्टर ने कहा कि एकदम रेस्ट लेना है माला कहें पे भी गूमने जाना बाहर नहीं जाना है तो कि नॉट एलाओ इसलिए उसको रेस्ट लेना है जिया के फैमिली जो है वो अपना टिकेट कैंसिल कर दिया बोथ फ्रेंड्स वेर वेरी सेट अस दे हैड मेड मैनी प्लैंस फॉर दा ट्रिप वो दोनों फ्रेंड्स जिया और रिया कितने सारी मलब प्लैंस किये थे ट्रिप पे करेंगे वो करेंगे है ना पर जिया बिमार पर गई इसलिए टिकेट कैंसिल कर दिया जिया के पापा फैमिली ने तो दोनों फ्रेंड्स जो थे जिया और रिया एक्दम दुखी हो गई बहुत ज्यादा दुखी हो गई डियू टुजिया कैंसिलेशन रिया felt very sad अब जब जिया के पापा ने अपना जिया के family ने टिकेट कैंसल कर दिया तो रिया बहुती दूख हो गई दूख होगा उसको तो sad हो गई जिया said I had an idea जिया ने जिया जिया ने कहा I had an idea मेरे पास एक idea है सी टोल्ड रिया को उसने कहा रिया को क्या कहा जिया ने देखते डोंट पी अफसेट मलब अफसेट नहीं होने का दुख नहीं होने का यू राइट एवरिटिंग अबाउट यूर ट्रीफ इन डाइरी एंड टेक फोटोस और वीडियोस इन यूर मोबाईल तो जिया बीमार पड़के तो जिया नहीं जा पाड़ी इसलिए जिया ने डिया को आइडिया दिया के मेरे पास एक आइडिया है तो में अफसेट मत हो दुखी मत हो तो में काम करना जो भी वहाँ पर जाओ जो भी मतलब जब तुम वहाँ पर जाओगे घूमने तो जो भी चीज आप देखोगे अब जो भी मतलब घूमोगे तो वह डाइरी में लिख लेना और फोटोस कीचना और बहुत सारे वीडियोस भी अपने मोबाईल अब यहाँ पर ले ले लेना घीक है तो तक जिया भी बात में देख पायँ वlegen You Will Come Back i will read your डाइरी & i will 2 days & will and will see photos sth a ंद वीडियोस चाब तुम वापस आऊँगे ता में वे ऑन डाइरी परोंगी और photos और विडियोस भी साथ-साथ देखोंगी रिया वेंट टो हार होम अब रिया जब बापस आ रही थी मलब आना था रिया को बापस घर में तो शी फाउंड ओर नोटबुक एंड पेंड पूट इन हार बैग तो उसने अपने सार बैग में एक नोटबुक रखा और एक पेंड रखा अब यहां पे है think and run, right? इन which vehicle have you traveled? यहां पे आप लिखा है question का मतलब है कि आपने जब ट्राविल किये हो तो कौन सा विकल से ट्राविल किये हो? तो वैसे तो बहुत सारे अमलब ट्राविल से ट्राविल करते हैं तो आपने जो जो ट्राविल किये हो विकल से वह आप लिखना या मैंने जो टेक्सबुक में अंसर लिखा है वो भी आप लिख सकते हो तो यहां पर मैंने लिखा है I have traveled in many different vehicles फर एक्जमपल bicycle, scooter, autodictor, bus, car, train, camel car, ballo car, etc. ठीक है? नेक्स्ट कोशन है What would happen if Jiya had traveled despite her illness? लब क्या घटना घटे थी जब जिया लब डिस्पाइड हो गया थी बीमार हो गये थी ना ट्राविल कैंसिल करना पड़ा तो क्या हुआ था तो इस काम समय आपको बात में देखाते हूं नेक्स्ट यह भी 28 में रिया जड्राइड रिया ने क्या का लिखा तो यहाँ पे देखो क्लोक है आपके राइट सेड में टेक्स्बूक में तो क्लोक में कितना टाइम हुआ है? नाइन बचके 5 मिनित बाकी यहाँ 8.55 तो यहाँ पे 24 आवर्स में देखा जाये तो समय से आ टाइम आएगा मला बताएगा तो 8.55 ठीके तो रेल्वे टेशन में कैसे मला टाइम बताते 24 आवर्स से हिसाब से टाइम देखा देखा देगा ना टोड़ी इस फूल मून्डे फूल मून्डे था अज अप्टर टेकिंग आवर डिनार वी टूक एन अटो रिक्षा चुरी मून्डे था मून एकदम चांद जो है फूल आया स्काई में दिखाए दिया उन्हों लोगोने डिनार ले लिया डिनार होने के बाद क्याकि रिक्षा पक्री और गंधी धम रेलोई टेशन पाच गए अप्टर सम्टेंग दा ट्रेन अराइब दा टेशन फिर टेशन कुछ अरुआ स्पेसेंजर्स भी बैठ गए थे ट्रेन में ट्रेन हैं डिपएटम टिपरेटिट एट इख सेवन फिफिफि पी Grad счит अगेरे फ्रुज में बहुज में आ जाएगा compartir आग штरहिए अैग्छ अप्या किश्शन के से समय बाद मुच लोग जहां पर पहुचेंगे वह जिस ट्रेंड से सफर कर दिया है उस ट्रेंड का नाम क्या है दककच एक्सप्रेश वेंड वी वेंड नियार दककच जब वह मलब कच के पास में आ रहे थे पासी मलब आने वाले थे तो पास में थे पहुचनी वाले थे तो एक ही डोड था तो पाबली क्या करते हैं जब ही टेशन पर आने वाले थे तो पहले से क्या करते हैं धकका धोकी करते हैं पूशन करते हैं एक दूसरे पर धकका देते हैं फिर अपना लागेज जो है लेने की खीशते हैं ट्राइं करते हैं तो फादर फेल साम वान पूशिंग तो फादर ने एक जोन को पूशिंग किया फिर बहुत ही और उस नहीं कहा पापा ने कहा कि पूशिंग मत करो हैं एक जोन को गिरा के बोला कि इसे धकका देना बंद करो तो ट्रेन तो पंद्रा से 20 मिनिस तो रुकेंगे तो इसलिए जल्दी करने के कोई जोरूरी जोरूरी नहीं है क्या है पाब्लिक जो है अपने ट्रेशन